तो बच्चों molecular orbital theory जो आपका टॉपिक चला हुआ है आज उसका पार्ट फोर है, एम ओ टी फोर, ठीक है। तो इससे पहले वीडियो में हमने आपको इलेक्ट्रॉन फिलिंग ऑर्डर में चौदह इलेक्ट्रॉन तक बताया था। आज हम बताएंगे electron filling order more than fourteen electron. ठीक है बच्चों, तो आज हम आपको बताएंगे electron filling order more than fourteen electrons. अगर चौदह इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा हैं तो उसके लिए आप कौन सा फॉर्मूला यूज करोगे वो आप यहाँ देख लो। Sigma one S, sigma star one S, sigma two S, sigma star two S. बड़े ध्यान से देखते रहो। Sigma two P Z, pi two P X, pi two P Y, pi star two P X, pi star two P Y और ये sigma star two P Z. तो यहाँ सभी बच्चे देख ले ध्यान से, इसमें क्या चेंज आया। इसमें चेंज ये आया, ये जो टू पी जेड है ये पहला आ गया इससे। ठीक है बच्चों, तो सभी बच्चे बड़े ध्यान से पहले से नोट कर लें। ये एनर्जी के इंक्रीजिंग ऑर्डर में है। अगर चौदह इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा हैं तो आपको ये ऑर्डर फॉलो करना पड़ेगा बच्चों। ठीक है, सभी बच्चे अपनी कॉपी पे नोट कर लें इसे। अब हम एग्जाम्पल ले रहे हैं, एग्जाम्पल है नाइट्रोजन तो हो ही गया था चौदह इलेक्ट्रॉन तक, ऑक्सीजन। ठीक है बच्चों, ऑक्सीजन का एग्जाम्पल ले रहे हैं हम ओ टू। टोटल इलेक्ट्रॉन कितने होंगे? Eight plus eight, sixteen electron present होंगे इसमें। तो हम फिलिंग करेंगे पहले किस तरीके से, सिग्मा वन एस टू, बड़े ध्यान से देखते रहें। उसके बाद sigma star one S two, फिर सिग्मा क्या होगा बच्चों यहाँ two S two, sigma star two S two, एंटी बॉन्डिंग को स्टार से हमने ये सारी चीजें आपको बताई रखी। इसके बाद क्या है, सिग्मा टू पी जेड, ठीक है। और उसके बाद क्या होगा बच्चों, इसके बाद इसमें दो इलेक्ट्रॉन आने के बाद कहाँ जाएगा, यह होगा पाई टू पी एक्स, ठीक है। और इसमें इलेक्ट्रॉन कितने हैं, टू, और फिर पाई टू पी वाई, इसमें भी टू इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक। इसके बाद आओगा पाई स्टार टू पी एक्स। ये देख लो, पहला भर के देख लो, सोलह थे, दो चार दो छः दो आठ दो दस दो बारह दो चौदह, एक का इलेक्ट्रॉन इसमें आ जाएगा। आगे बात सभी, सभी बच्चों की समझ में। तो इस तरीके से इसका ऑर्डर होगा, ठीक है बच्चों। तो सभी बच्चे लिखते रहें कि इस तरीके से इसका ऑर्डर होगा। अब हम इसमें देखेंगे बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन कितने हैं। बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन दो चार दो छः दो आठ दो दस, दस इलेक्ट्रॉन है बॉन्डिंग में। एंटी बॉन्डिंग में देखो कितने हैं बच्चों, काउंट करके दो चार और दो छः। तो हम इसका बॉन्ड ऑर्डर चेक कर रहे हैं, one upon two N B minus N A, ये फॉर्मूला हमने आपको बताया ही था। तो क्या आ गया बच्चों, टेन माइनस सिक्स टू आ गया। तो जो ऑक्सीजन है उसके बीच आपको पता ही है डबल बॉन्ड प्रेजेंट होता है, यहाँ से आपको पता भी चल गया, ठीक है ना। तो इसका बॉन्ड ऑर्डर क्या होगा बच्चों, टू होगा। अब ये देखो ये पैरामैग्नेटिक है या डायमैग्नेटिक है, क्योंकि इसमें दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है बच्चों, तो क्या होगा, ये पैरामैग्नेटिक होगा, ठीक है। हमने आपको कहा था कि आप इसका म्यू भी, मैग्नेटिक मोमेंट भी चेक कर सकते हो, N into N plus two वाले फॉर्मूले से बी एम, आपको बी एम ही लिखना है यूनिट। तो इसमें क्या है, दो इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड है तो टू प्लस टू हो जाएगा, आप कैलकुलेट इसको कर सकते हो, ठीक है। तो देखो उससे तो पता नहीं चला था कि जो ऑक्सीजन होता है वो पैरामैग्नेटिक हो, उससे तो देखने पे ऐसा लगता है कि डायमैग्नेटिक होता है, लेकिन इस थ्योरी से पता चला कि इसमें दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं, ठीक है बच्चों। अब इसके बाद ऑक्सीजन के बाद ले लो, मैं आपको एक बात और बताना चाह रहा हूं यहाँ पहले आप वो अपनी बुक वगैरह में भी देखते होंगे कि इस ऑर्डर को एक तरीके से और रिप्रेजेंट हम कर सकते हैं, कैसे वो देख लो आप।
ये आपका वन एस, ये आपका वन एस। हमने कहा था जितने उसमें इलेक्ट्रॉन्स होंगे, चार इलेक्ट्रॉन है या नहीं है टोटल, ठीक है। तो ये क्या है, सिग्मा वन एस और ये सिग्मा स्टार वन एस, ठीक है। इसमें टोटल इलेक्ट्रॉन कितने, टू, इसमें भी टोटल इलेक्ट्रॉन कितने, टू। तो आप इसे इस तरीके से भी रिप्रेजेंट कर सकें। आगे बात बच्चों समझ में। अब नेक्स्ट क्या है, सिग्मा टू एस है। अब नेक्स्ट इसका आप यहाँ बना लो या फिर ऊपर भी आप बना सको कॉपी में। ये आपका क्या हो गया, टू एस, दो टू एस मिल रहे आपस में, दोनों में कितने इलेक्ट्रॉन, दो इसमें और दो इसमें है या नहीं है बच्चों। तो ये क्या हो गया आपका सिग्मा टू एस और ये sigma star two S. Bonding और एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स फॉर्म करें इन्होंने, चार इलेक्ट्रॉन है, दो इलेक्ट्रॉन तो इसमें है बॉन्डिंग में, ये रहे। ये लोअर एनर्जी इस वजह से नीचे दिखाया गया और ये हायर एनर्जी होती है इस वजह से ये ऊपर दिखाया गया, ठीक है। सभी बच्चों की समझ में आ रहा होगा, इस तरीके से होता है। ये नोट कर लो, फिर इससे आगे का भी बता देंगे हम। तो देखो दो चार और चार इलेक्ट्रॉन तो एंटर हो चुके। अब इससे नेक्स्ट क्या आता है, ये आवे, ठीक है। तो इसे बना लेंगे हम पी को। पी में आपको पता कितने ऑर्बिटल्स होते हैं बच्चों, तीन ऑर्बिटल्स होते हैं, एक दो तीन। तो इसमें आपको एक बात ध्यान रखनी है, क्या रखनी है वो अभी हम आपको बता रहे। सबसे नीचे क्या है, सबसे नीचे है इसमें टू पी जेड, तो यहाँ आपको टू पी जेड ही बनाना होगा, ठीक है। उसके बाद क्या है, टू पी एक्स, ये आपका टू पी एक्स हो गया और ये टू पी वाई हो गया, ठीक है। ये सिग्मा है, सिग्मा और पाई जरूर लिखना बच्चों, ठीक है। Pi two P X, pi two P Y और ये सिग्मा टू पी जेड, ठीक। अब यहाँ देखो इसके बाद क्या आता है, स्टार, यानी एंटी बॉन्डिंग के ये आओगे।
Pi star two P X और ये pi star two P Y. और इसके बाद आता है sigma star two P Z. ठीक है बच्चों, अब इन्हें भी इस तरीके से यहीं मिला दो सभी बच्चे। ये आपका वाई है, टू पी हो गया, ये भी पूरा, ये टू पी हो गया। ठीक है, अब इलेक्ट्रॉन देख लो, एक में इलेक्ट्रॉन कितने हैं इसमें? दो, एक, दो, एक। अब फिलिंग देखो, सिग्मा टू पी जेड में आ गए दो इलेक्ट्रॉन, ये भर गए दो इलेक्ट्रॉन। टू पी एक्स और इसमें कितने हैं? दो दो इलेक्ट्रॉन हैं, तो दो दो इलेक्ट्रॉन हमने इसमें भर दिए बॉन्डिंग में। अब एंटी बॉन्डिंग में देखो सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉन है, और इसमें टू पी स्टार, ये sigma star two P Z में कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं है, जीरो इलेक्ट्रॉन है। तो चार इलेक्ट्रॉन इधर और चार इलेक्ट्रॉन इधर थे शेयरिंग के। टू पी जेड में दो इलेक्ट्रॉन थे वेरे, तो दो ही उसमें थे, उन्होंने क्या करी, अपने, अपने आप इंटरमिक्सिंग करी। ठीक है, उन इंटरमिक्सिंग करने के बाद सबसे पहले वे लोअर एनर्जी में जाएँगे, इनके, ये इनका वजूद तो खत्म हो जा, फिर नए ऑर्बिटल्स फॉर्म होते हैं हमने कहा था, और उनका जो ऑर्डर होगा ये होगा, वो इस ऑर्डर से भरे जाएँगे। फिर इंटरमिक्सिंग के बाद सभी बच्चे ध्यान दें, सबसे पहले दो इलेक्ट्रॉन इसमें आए, आगे बात, फिर चार इलेक्ट्रॉन इसमें, दो इसमें और दो इसमें, ठीक है, फिर एक का इलेक्ट्रॉन इसमें, और स्टार जो anti bonding two P Z है वो सबसे हाई एनर्जी का होता है, तो उसमें कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं जा पाया क्योंकि ऑक्सीजन का इतना था ही नहीं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो सभी बच्चे नोट कर लें इसे, और इस तरीके से ही करना आपको, कोई भी प्रॉब्लम है तो मुझसे पूछ लेना। अब आप ले लो टू ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज, तो कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएँगे बच्चों इसमें? फिफ्टीन। इसका ऑर्डर देखो अब क्या होगा, अब इसमें तो एक इलेक्ट्रॉन और भी कम हो गया, तो यहाँ पे क्या लिख लेंगे? जीरो। अब पैरामैग्नेटिक तो ये अब भी रहेगा। अब बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन चेक करो बच्चों, इसमें कितने हैं? बॉन्डिंग में दो, चार, दो, छह और चार, दस। एंटी बॉन्डिंग में कम हो गया, कितने रहे? दो, चार और एक पांच। तो बॉन्ड ऑर्डर चेक करें सभी बच्चे, इसका क्या रह गया? 2.5। इसका बॉन्ड ऑर्डर आ गया बच्चों 2.5, और ये भी पैरामैग्नेटिक होगा।
लेकिन इसका जो म्यू है उससे लेस देन होगा। क्यों लेस देन होगा? उसमें तो दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन थे, इसमें सिर्फ एक ही है। सभी बच्चे नोट करते रहे अपनी कॉपी पे। अब हम ले रहे ओ टू नेगेटिव, इसमें इलेक्ट्रॉन कितने हो गए? सत्रह। अब देखो सत्रह इलेक्ट्रॉन क्या हो जाए, इसमें इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएँगे? टू, और इसमें होगा वन इलेक्ट्रॉन। काउंट करके देख लियो, ठीक है बच्चों। दो चार दो छह दो आठ दो दस दो बारह दो चौदह दो सोलह और एक सत्रह इलेक्ट्रॉन, ठीक है। पैरामैग्नेटिक होगा क्योंकि एक अब भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है इसमें, पैरामैग्नेटिक तो होगा ये। और इसका जो डाइपोल मोमेंट होगा वो लगभग इक्वल होगा पॉजिटिव वाले के, क्योंकि एक ही अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है इसमें। बॉन्डिंग में दस इलेक्ट्रॉन है, लेकिन एंटी बॉन्डिंग में कितने इलेक्ट्रॉन हो गए इसमें काउंट करो, दो चार चार और दो छह और एक सात, काफी हो गए इसमें तो बच्चों। तो कितना बचे यहाँ? तीन, वन पॉइंट फाइव आ गया इसका बॉन्ड ऑर्डर। कितना आया बच्चों इसका? वन पॉइंट फाइव। तो सभी बच्चे नोट करते रहे ऐसे अच्छी तरीके से। अब हम लेंगे माइनस टू ऑक्सीजन का, तो यहाँ पे कितने दस इलेक्ट्रॉन हो गए? अट्ठारह इलेक्ट्रॉन हो गए। अट्ठारह इलेक्ट्रॉन का मतलब ये है कि अब इसमें क्या हो गया, ये कंप्लीट हो गया, ठीक है। एंटी बॉन्डिंग में कितने इलेक्ट्रॉन आ गए इसमें? आठ। बॉन्ड ऑर्डर इसका कितना आ गया? वन। ये पेरोक्साइड आयन होता है, आपको पता भी है, नेगेटिव ये सिंगल ही बॉन्ड होता है ये रहा, ठीक है। तो बॉन्ड ऑर्डर कितना आया इसका पेरोक्साइड आयन में? वन। और ये डायामैग्नेटिक होगा क्योंकि इसमें कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट नहीं है, तो बच्चों ये क्या होगा? डायामैग्नेटिक होगा। ये कोई भी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी शो नहीं करेगा। तो सभी बच्चे नोट करते रहे अपनी कॉपी में। अब हमने आपको ये जो बताया इसमें ये देख लो पैरामैग्नेटिक कौन कौन से थे। पैरामैग्नेटिक इससे पहले O two, O two plus, O two minus, वे तो पैरामैग्नेटिक है और ये डायामैग्नेटिक है। तो ये आप अपनी कॉपी में, अ, नोट कर लेना बच्चों, ठीक है। अब बॉन्ड ऑर्डर बताओ सबसे ज्यादा किसका, जो हमने अभी अभी आपको बताए सारे बॉन्ड ऑर्डर देख लो। उसमें बॉन्ड ऑर्डर सबसे ज्यादा किसका था? ढाई। किसका था वो? ओ टू प्लस का, ठीक है। फिर ऑक्सीजन ओ टू टू था, इसका टू पॉइंट फाइव था, इसका टू है। ओ टू माइनस इसका कितना है? वन पॉइंट फाइव, और ओ टू माइनस टू इसका कितना है बच्चों? वन। सभी बच्चों को दिख रहा? तो बॉन्ड ऑर्डर तो सबसे ज्यादा इसका है, और बॉन्ड लेंथ सबसे ज्यादा किसकी होगी? अपोजिट हो जाएगा, ठीक है बच्चों। सबसे ज्यादा जो बॉन्ड लेंथ है वो किसकी होगी? इसकी होगी, क्योंकि सबसे ज्यादा एंटी बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन इसमें है, तो रिपल्सन सबसे ज्यादा होगा। तो बॉन्ड लेंथ सबसे ज्यादा इसकी है। सभी बच्चे अपनी कॉपी पर नोट कर ले, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है बच्चों, ठीक है। अपनी कॉपी पर नोट करते रहें सभी बच्चे, प्रॉपर दिख तो रहा होगा। अब आप किसी का भी पता कर सको, आपको पता चल गया कि किस तरीके से फिल होते हैं ये। अब आप अगर एफ टू देखना चाहो तो एफ टू देख लो। एफ टू कितने? नाइन प्लस नाइन एटीन। तो एटीन इलेक्ट्रॉन का जैसे हमने ऑक्सीजन के लिए बताया था, इसमें इसी तरीके से होगा, ठीक है। दो चार दो छह दो आठ दो दस दो बारह दो चौदह दो सोलह दो अठारह सेम होगा, और ये डायामैग्नेटिक होगा बच्चों, ठीक है। बॉन्डिंग में वही इलेक्ट्रॉन है इसमें दस, और एंटी बॉन्डिंग में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे इसमें? आठ, काउंट कर लो। तो बॉन्ड ऑर्डर आप इसका अगर चेक करोगे तो क्या होगा? टेन माइनस एट वन। तो आप देखते भी होंगे फ्लोरीन के बीच फ्लोरीन क्या होती है, सिंगल बॉन्ड से जुड़ी रहे, ठीक है। तो इस तरीके से एग्जिस्ट करेगा इसमें सिंगल बॉन्ड, और ये डायामैग्नेटिक है, हमने आपको बता ही दिया। अब नेक्स्ट है एन ई टू नियोन। आपको पता ये एग्जिस्ट बिल्कुल नहीं करने का, क्योंकि जितनी भी ये गैस है नोबल वो क्या है, मोनोएटॉमिक होती है। हम यहाँ चेक भी कर लेंगे तो दस प्लस दस इलेक्ट्रॉन कितने हो गए इसमें, ट्वेंटी इलेक्ट्रॉन्स हो गए।
इसमें जो सिग्मा स्टार है टू पी जेड, उसमें भी दो इलेक्ट्रॉन आ गए, तो डायामैग्नेटिक तो है ही है, कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट नहीं है। बॉन्डिंग में दस इलेक्ट्रॉन है तो एंटी बॉन्डिंग में भी दस इलेक्ट्रॉन हो गए या नहीं हो गए, तो क्या वैल्यू आ गई इसकी, जीरो। ये बिल्कुल भी एग्जिस्ट नहीं करेगा। आगे बात समझ में सभी बच्चों की, एन ई टू क्या है, does not exist in nature. ठीक है बच्चों, हमने कहा था जिसका बॉन्ड ऑर्डर जीरो आ जाए तो वो एग्जिस्ट ही नहीं करने का। तो ये हमने आपको चार पार्ट में molecular orbital theory explain करी, आपके सिलेबस में जितनी थी उससे भी ज्यादा हमने बताया बच्चों। ठीक है, आप इन्हें अच्छी तरीके से तैयार कर लियो। अब फिर नेक्स्ट यूनिट आपकी स्टार्ट होगी नेक्स्ट वीडियो से।